नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, यदि आपका एपीएल, बीपीएल, अंत्योदय कोई सा भी एक राशन कार्ड बना हुआ है और आप सरकार से राशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, चाहे आप पैसे देकर राशन ले रहे हो या आप सरकार की तरफ से फ्री राशन का लाभ प्राप्त कर रहे हो, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, समझ रहे हैं, मुसीबत में घिरे राशन कार्ड धारक, रद्द हुए दो करोड़ राशन कार्ड। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। सरकार ने दी बड़ी जानकारी, क्या दोबारा naye ration card बनाए जाएंगे या फिर नहीं बनाए जाएंगे? क्या दोस्तों अब फ्री राशन मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा? ये संपूर्ण जानकारी आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और राशन कार्ड से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको दे देते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के अंतर्गत आने वाले राशन कार्ड धारकों के लिए खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण राज्य मंत्री ने बड़ी जानकारी साझा की है। पिछले पाँच साल में बड़ी संख्या में राशन कार्ड रद्द हुए हैं। केंद्र केंद्रीय राज्य मंत्री ने बताया कि देश भर में 2017 से लेकर 2020-21 तक पिछले पाँच साल में डुप्लीकेट, अपात्र और जाली कुल दो करोड़ इकतालीस लाख राशन कार्ड रद्द किए गए हैं। उन्होंने बताया कि अकेले बिहार राज्य में सात लाख दस हजार राशन कार्ड रद्द हुए हैं। खाद्य और सार्वजनिक वितरण राज्य मंत्री ने यह भी बताया कि बिहार में 2018 में दो दशमलव एक आठ लाख, 2019 में तीन दशमलव नौ दो लाख, 2020 में निन्यानवे हज़ार चार सौ चार, कुल सात लाख दस हज़ार राशन कार्ड रद्द किए गए हैं। अब दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा यानी कि एक दशमलव चार दो करोड़ राशन कार्ड रद्द किए गए हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र राज्य में इक्कीस दशमलव जीरो तीन लाख राशन कार्ड को कैंसिल किया गया है। इसी बीच दोस्तों, इससे पहले यूपी में राशन कार्ड धारकों के कार्ड सरेंडर करने की खबर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही थी। इस खबर में दावा किया जा रहा था कि अपात्र राशन कार्ड धारकों को तहसील पर जाकर अपना राशन कार्ड को सरेंडर करना होगा, वरना सरकार की तरफ से उनसे राशन की वसूली भी की जाएगी। हालांकि बाद में सरकार की तरफ से इस पर स्पष्टीकरण देते हुए बताया गया कि यूपी की योगी सरकार ने ऐसा कोई भी नियम नहीं बनाया है।
अब यूपी सरकार की तरफ से प्रदेश में राशन कार्ड धारकों का जो निरस्तीकरण कार्यक्रम शुरू कर दिया गया है। यूपी सरकार की तरफ से जारी आदेश के अनुसार अपात्र लोगों का राशन कार्ड की लिस्ट से नाम काटा जाएगा। इसके बाद दोस्तों, और केवल ज़रूरतमंदों को ही सरकार की तरफ से फ्री राशन का फ़ायदा मिल सकेगा। इसकी शुरुआत यूपी के अलग अलग ज़िलों से हो चुकी है। दरअसल साल 2011 में जनगणना के अनुसार सरकार का राशन कार्ड बनाने का लक्ष्य पूरा हो चुका है। ऐसे में naye ration card अब नहीं बनाए जा सकेंगे। किसी को अब जो नया राशन कार्ड है वह नहीं बना जा सकेगा। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।